हेलो फ्रेंड आप लोग कैसे हैं उमीद है अच्छे होंगे तो चलिए कुछ नए ट्राइ करते हैं आज मैं जा रही हूं बेशन का फाफरा बनाने जिसकी रेस्पी आप लोगों से सेयर कोई एक कटोरी के लगवा बेशन लगेंगे और इसमें समझे सारे मसाले लगेंगे मि नमक स्वादा अनुसार यह मैंने आम चूल पाउडर लिए हैं एक को टोड़ी 200 के लगवा बेशन है इसको मैं बरेवाले बावल में ट्रांसफर करूंगी इधर मैंने रिफाइन डाले हैं आप देख सकते हैं इसमें बरेशे बावल में ट्रांसफर कर लें इसको बेशन को अच्छी तरह से चानदे मैंने चान करते हैं को इसमें गुठ्लिया नहीं होनी चाहिए आप देख सकते हैं इस तरह से इसमें आप मिर्च पाउडर डाल दें जीरा पाउडर का भी आप है वोजकर सारे इंग्रेडियंस आप डाल दें इसमें और मिक्स करें इस तरह से हाम शाज़ए इलंगे के हुआ है find देख सकते हैं अब देख सकते हैं व Y को अधी देखनों सकते हैं इसमीं मासाले मिक्स कर लिया है अधी चमच के लगगा इसमीं जीरा culture Sun टे जीगा है पर मैंने ऐसे इंजीरा ते चमच के लगए इना भूने हुए ऐसे वाला ही इंजीरा एड़ किया क्योंकि आम चूर पाउटर मैंने डाले हूँ मसाले डाले हूँ इसलिए नमक की मात्रा मैंने आप लोगों को बता है इस तरह से फूले को मिक्स करने के बाद आप इसमें मैंन थुरा सा अधे खेश भाएं जता है तेकला को लगों मैंने कि इसमें डाल करके इसको अच्छा से मिक्स कर लें तरह से लत needs ही कि अमना नियां कर सकते है इसी तरह से आप हाज की भी स्यायता से आप मिक्स कर सकते हैं देखिए इस तरह से मिक्स करके से मिला ले उसकता परे तो आप एक चमच के लगों पानी आइड कर सकते हैं वैसे उसकता नहीं परेगी तो आप थोगा सा आइड कर ले या नहीं भी आइड करें यह आपके उपर ह बहुत थीक हस्ता यह बनता है मैं अब इसे मिक्स करके आप लोग को दिखाती हूं आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से बेशन को गुथ लिए हैं अच्छे से आप इसी तरह से गुथ लिए दो मिलेक के लिए रेस्पे मैंने छोड़ दिये थे अब इसकी छोटी-छोटी इस तरह से इतना नदर असे टुक्राय से लाले इसे अब मैं इसे आप बनाने का तरीका बताती हूं देख सकता हैं इस तरह से पुरा बोल कर इसको ऐसे एक ही से एक से दो बार करेंगे अपने आप यह आगे बढ़ता जाएगा इस तरह से करते जाए दलती से इतना ही पखला पड़के देखिए इस तरह से अगर इसको अगर बीज से हलका किनारे से यह हो जाए तीसी हटा दे अब फिर से दुबारा उसी तरह का बना इस तरह से लंबे-लंबे सेप में जो फापरे का सेफ होता है आप चाहें तो चोड़ा भी रख सकते हैं और यात व तरह करने मैं दूसरा बनाया इसी तरह से देखिए इस तरह से पूरा नीचे दालका तलहठी का सहारा दे ज्यादा नादे नहीं तो बीच से तूटने का डर है इस तरह से आप इसे तरह से ज़ister आर रखना चाहें तो चौरा रख सकतेWW पतला रखना चाहें तो आप पतला भी रख सकते हैं इस तरह से मैंने आप देख सकते हैं थिछ इस तरह से देख सकते हैं इधर मैंने तेल भी गरम कर चुके हैं आप देख सकते हैं तेल को चेक करके देख लें यह पुड़ा प्रिफेक्ट गरम हो चुका है तलने के लिए अम इसमें इसे डाल करके ऐसे बारी-बारी से एक-एक डाल करके आप ठ्राई कर लें यकीन मानिए आप लोगे एक बार बार बनानेुगे लेक्छा होगी थिकी लारे क्लर कर सो चुकहे हैं अब भर मैई से मद़ीवाली चन्नी की शहता से मैई से निकालोंगी और इसे मेरे डालोंगे। देख सकते हैं इस तरह से इस वाले मैज इस निकाले जिससे ज़दाशारी खायन होगा जाईन का मैने यूज किया आप चाहें तो इसमें ढीवी डाल सकते हैं तेल का भी यूज कर सकते हैं इस तरह से इसे चलने दे तक तक मैं दूसरा डालती हूं आप देख सकते हैं आप भी इसी तरह से तरह आप फ्रेम को थोड़ा सा मैंने अभी मिडिया में लोग पे रखा था था थोड़ा साफ टेज कर लें इस तरह से आप भी डालते जाएं इस तरह से यह देखिए आपका फाफरा तयार है एक सार्व करने के लिए आप लोग भी इसी तरह बना इसे सफर में भी आप ले जा सकते हो कई महीनों तक यह चलता भी जल्दी खराब ही नहीं होता आप भी अपने घर पर बना कैसा लगा मेरे वीडिय है तो इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मुझे मोटिवीट कीजिए थैंकियो धन्यवाद